तो दोस्तों, अगर आपने 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिया youtube की ओर से, जो community tab है वो आपका अगर चालू नहीं हुआ है, आपका जो youtube चैनल है वहाँ पे अगर आपको देखने को नहीं मिला है, तो बेसिकली इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि कम्युनिटी जो टैब आपको मिलना चाहिए उसको आप कैसे करके इनेबल करेंगे। सो फ्रेंड नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Murari Goswami और अगर अभी तक आपने हमारे youtube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल वाला नोटिफिकेशन को भी अलाउ करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे ले जाऊंगा और जहां पे community tab कैसे करके आपको इनेबल करेंगे वो पूरा प्रोसीजर आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में। सो फ्रेंड आप देख सकते हो कि हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे और यहाँ पे सबसे पहले हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। सबसे पहले आपको देख लेना है क्योंकि जो आप वाइट स्टूडियो यूज कर रहे हो, ठीक है, उसमें अगर आपका सब्सक्राइबर अपडेट बता रहा है 500 प्लस आपका सब्सक्राइबर दिखा रहा है, बट उस वहाँ से आपको जो है जो इनका क्रोम ब्राउज़र जो वेबसाइट है वहाँ पे अपडेट होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे आपको youtube अपना ओपन करना है क्रोम ब्राउज़र पे। जब आप क्रोम ब्राउज़र पे youtube ओपन करते हो उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट वाले पे आपको जाना है और यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख सकते हो, डेस्कटॉप साइट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जब क्लिक करते हैं, ठीक है, तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने चैनल के ऊपर क्लिक करना है और योर चैनल के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। योर चैनल का जो ऑप्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे योर चैनल के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दिया। आप देख सकते हो यहाँ पे आप आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। पहला जो ऑप्शन है कस्टमाइज चैनल, दूसरा है मैनेज वीडियो। तो हम यहाँ पे सबसे पहले कस्टमाइज चैनल के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही कस्टमाइज चैनल के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है अगला पेज यहाँ पे ओपन हो रहा है, ठीक है। तो इसको, इसको कंप्लीट ओपन होने देते हैं, फिर आगे का प्रोसेस हम देखते हैं। यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हो स्क्रीन पे ये जो पेज है, ठीक है, ये पूरी तरह से ओपन हो चुका है। अगर आपको देखने में दिक्कत हो रहा है तो आप इसको जूम आउट भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे हल्का जूम आउट कर लिया हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रीन पे। यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड, आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देख लीजिए ये मोनिटाइजेशन, मोन-, मोनिटाइजेशन, मोनिटाइजेशन का जो ऑप्शन मिलेगा इसको आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देख लीजिए ये रुपए जैसा बना हुआ है, डॉलर जैसा। इसको आप जैसे ही क्लिक करते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो, यहाँ पे जो अपडेट हो चुका है, जो सब्सक्राइबर है वो अपडेट हो चुका है, पाँच सौ सैंतीस सब्सक्राइबर इस चैनल पे अभी दिखा रहा है। तो अब ये जो चैनल है ये जो है एलिजिबिलिटी है, जो इसमें आपको community tab youtube की ओर से मिलेगा। तो अभी इसको क्या करना है, तो सबसे पहले इसका आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। अभी देख लीजिए, सबसे पहले आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है और स्क्रीनशॉट लेने के बाद सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में ट्विटर खोलना है। जी फ्रेंड, ट्विटर को ओपन करना होगा। तो मैं एक बार अपना ट्विटर अकाउंट को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो एक मिनट मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ट्विटर।
जैसे मैंने यहाँ पे ट्विटर ओपन किया है, ठीक है, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ठीक है। आपको सबसे पहला जो क्या काम करना है, यहाँ पे सर्च आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च आइकन पे जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है youtube टीम, ठीक है। youtube टीम को आपको एक ट्वीट डालना है। तो आप ट्वीट कैसे डालेंगे देख लीजिए, मैं यहाँ पे आप लोग को दिखा देता हूँ। देख लीजिए मैंने यहाँ पे एक ट्वीट इनको पहले ही डाला हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने जो है यहाँ पे अपना चैनल का फ़ोटो और जो फोटो मैंने स्क्रीनशॉट लिया था उसको, ठीक है, और यहाँ पे आपको लिखना है my YouTube channel complete 500 subscriber but not community tab not start, ठीक। तो यहाँ पे क्या करना है, उनसे रिक्वेस्ट करना है कि आपका जो सब्सक्राइबर है वो कंप्लीट हो चुका है और आपको community tab नहीं मिला है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो कुछ इस तरह का उधर से रिप्लाई आया हुआ है, thanks for the tag, it's can take off 1 week to get community tab after passing five, 500 subscriber, also your channel need to concentrate meet of the eligibility found during this provide avoid delay, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने जैसे बता रखा है कि आपका जो 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुका है उसकी इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ चुका है। अब आपको एक सप्ताह का इंतज़ार करना होगा और एक सप्ताह के अंदर जो है आपका community tab जो है वो चालू कर दिया जाएगा। सो फ्रेंड, कुछ इस तरह से आप अपना community tab को चालू कर सकते हैं। सो फ्रेंड, यही था जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और अभी, अभी तक आपने हमारा youtube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।